हालो एंड वेलकम तुडियो और हेर फोर न्यू लीगल टॉपिक आठके जो हमारा टॉपिक है वह इक्जेक्शिशन अफ दी फैमिली डिग्री, इस्ट दी नियू अफ ठीक्शन होगी? उस हिसाब से family code जो एक degree पास करेगी, hearing होगी, hearing के बाद, जो उसका procedure है family code एक्ट में, उसके मताबए family code जो एक degree issue करेगी अब एक specific जो form है, उस form में वो degree उसमें तमाँ issue की जाएगी, जिसमें तमाँ particles होते हैं, code का नाम होते हैं, parties के नाम होते हैं, और किस चीज़ की degree है, पूरी detail होती है, वो जहें वो उसमें दी जाएगी, और इसके लवागा रकम या जैदाद की degree है, तो वो जो है ना family code के पास वो दी जाएगी, उसके execution के लिए अगर ये रकम या जैदाद के लिए ये थी, तो उसके हम execute करना चाहते हैं, तो उसके execution के लिए हम family code में वो दी जाएगा, अगर code उस चीज़ पर मुतमाइन होती है, तो उसमें एक register पर उसका इंदराज करेगी, और उसके बाद, और रेगरी है, और money की डिगरी वो पे नहीं होती है, अदाला आदाला जो एरियर रेवन्यू के ताथ, वो recover करने का अख्यार करती है, और उसके ताथ, वो दीगरी की जो money है, वो code जो है, वो execution के throw, वो जो है, उसको recover कर सकती है, और डिगरी execute करेगी, उस court वो याद रखेगी क execute court करेगी जिस court किसी दूसरी जी आपक है कि दूसले रहती है तो उस court में वह सकती है एक्जिक्यूशन के लिए आध्रा, माई, जिस court उसमें एक तो यह तरीका है कि उसको उसकी सेल होई अगर गौर्णमेंट सर्वेंट तो उसकी सेल ही अटाइच की जा सकती है, दूसरी यह है कि अगर उसकी प्रपल्टी है तो वो अटाइच की जा सकती है, तीसरी सुर्ज है, वो मोड अजिकूट यह है, कि अगर कुछ भी न आज़ दे, हाव आज़ दे, आलाफ़ाइद आज़ दे, आलाफ़ाइद